नौकरियां हर वर्ष देंगे। अब तक तो लगता है कि पूरा भारत भारतवर्ष जो करीब 140 करोड़ का देश बताया जाता है और हर परिवार से एक नौकरी मिल जाती, तो अगर बीस करोड़ की बात कहें तो समझिए कि हर परिवार से एक नौकरी मिल जाती, ये तय था। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और उसको देखते हुए रोजगार की समस्या को देखते हुए आदरणीय rahul gandhi जी ने रोजगार की गारंटी देने के लिए भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत बांसवाड़ा राजस्थान में आयोजित जो रैली थी उसमें उन्होंने घोषणाएं की है। आप सबों से इसलिए रूबरू हो रहा हूं कि आप झारखंड में जो मीडिया के साथी हैं निश्चित रूप से हमारी बात को जनता तक पहुंचाने का काम करते हैं, वरना देश का जो बुरा हाल है उसमें हम अपने सोशल मीडिया के माध्यम से ही लोगों तक ज़्यादा बातें पहुंचा पा रहे हैं। आदरणीय rahul gandhi जी ने भर्ती का भरोसा दिया है। भर्ती भरोसा के नाम से कि इसके तहत पारदर्शी जॉब कैलेंडर के साथ केंद्र सरकार में 30 लाख पद सृजित किए जाएंगे। देखिए, उन्होंने 30 लाख की बात कही है और जो नरेंद्र मोदी जी हैं वो 2 करोड़ की बात करते थे। तो हम फैक्ट पे बात कर रहे हैं। हमारे जो नेता हैं आदरणीय rahul gandhi जी, उस सच के साथ चलने वाले व्यक्ति हैं और सच्चाई की बात करते हैं, इसलिए उन्होंने इसमें सिर्फ 30 लाख पद सृजित किए सृजित किए जाएंगे उसकी बात कही है। दूसरा, उन्होंने कहा है पहली नौकरी पक्की, मतलब प्रत्येक स्नातक एवं डिप्लोमाधारी को अप्रेंटिसशिप अप्रेंटिसशिप के जरिए प्रत्येक वर्ष 1 लाख रुपए का पारिश्रमिक दिया जाएगा। पेपर लीक की बात करें तो पेपर लीक से मुक्ति के लिए सख्त कानून बनाने के साथ साथ भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण पारदर्शी बनाने का काम किया जाएगा। आदरणीय rahul gandhi जी गारंटी इसलिए दे रहे हैं कि देश में एक ये भी दौर चला है जैसे झूठे प्रधानमंत्री ने जुमलों का दौर चलाया था, वैसे ही पूरे देश में पेपर लीक का भी दौर चला है और उसके शिकार हम भी हुए हैं। लेकिन ये भी सही है कि जैसे ही ये घटना घटी, यहाँ पेपर लीक हुआ, तुरंत से माननीय मुख्यमंत्री सक्रिय हुए और आपने देखा किस तरह जेएसएससी के चेयरमैन को इस्तीफा देना पड़ा। जो इसमें संलग्न लोग हैं वो भी पकड़े गए हैं और कुछ लोग पकड़े जाने हैं। तो हमने जो पेपर लीक का जो कानून था पहले से झारखंड में बना दिया है, चूँकि हमारी सरकार यहाँ है, लेकिन केंद्र में भी इसको बनाने की ज़रूरत इसलिए है कि पूरे देश में पेपर लीक का जो मामला आ रहा है उसको रोका जा सके। गिग वर्कर्स जो अस्थायी कर्मी होते हैं, जो रोज का काम करते हैं, उनको सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु नया कानून हम लोग बनाने का काम करेंगे। साथ ही साथ युवा रोशनी, इसके तहत पाँच हजार करोड़ का कार्पस फंड बनाया जाएगा ताकि जिला लेवल पर नए उद्यमियों को सहायता दी जा सके। जो छोटे-छोटे उद्योग हैं और जिस तरह से उससे रोजगार उत्पन्न किए जा सकते हैं, उसमें जिस तरह का विकार आया, वो चाहे नोटबंदी के कारण हो, चाहे वो कोरोना के कारण हो, तो उससे कहीं ना कहीं रोजगार घटे और जो लोग बाहर काम करते थे जा करके, वो लोग भी आज वापस आकर के यहाँ काम करने को मजबूर हैं। और सच्चाई ये भी है कि हम लोगों ने जब कोरोना का दौर था तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जीवन के साथ जीविका भी देने का काम किया था। आपको याद होगा उस समय कई योजनाएं लागू की गई, मनरेगा को मजबूती दी गई, मनरेगा की राशि बढ़ाई गई ताकि यहाँ के लोग यहीं काम कर सके और उन्हें बाहर इस तरह के दंश को झेलने नहीं जाना पड़े। और साथ ही साथ हम लोगों ने उस पर बहुत काम किया था कि अब कहीं भी कोई मजदूर जाएगा काम करने तो उसकी जानकारी हमारे सरकार के पास होगी और जब भी कोई विपत्ति आएगी तो हम उसके साथ खड़े होंगे। भर्ती भरोसा के तहत 30 लाख जो नौकरियां देने की बात है, केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों एवं विभागों में अभी भी 10 लाख रिक्तियां हैं। 10 लाख जो सृजित पद हैं वो खाली हैं। शिक्षा, सेना, स्वास्थ्य सभी जगहों पे जो बनी हुई है, जो नियुक्ति हो सकती है, उसमें भी नियुक्ति नहीं हो रही है, उसको हम पूरा करने का काम करेंगे। अग्निवीर जैसी योजनाओं को पूरी तरह से खत्म करेंगे और जो जिस तरह से हम लोग पहले सेना में लोगों को गारंटी देते थे और वो पंद्रह वर्ष की गारंटी तो मिनिमम होती थी और उस पर लोग पूरी शिद्दत के साथ काम करते थे, अपने जान को जोखिम में डाल करके पूरी ताकत के साथ लड़ते थे। अब चार वर्ष की नौकरी में कौन कितने जान को जोखिम में डालेगा। और ये सेना जैसे जगह पर ये अनुचित है कि किसी को चार वर्ष के की आप ट्रेनिंग दे करके उसको छोड़ देते हैं तो निश्चित रूप से जब उसको रोजगार नहीं मिलेगा तो और कोई और रास्ता अपनाएगा और वो रास्ता जब अपनाएगा तो देश के लिए बहुत खतरनाक सिद्ध होगा। कांग्रेस एक गारंटी और देती है कि जो 25 वर्ष के जो स्नातक एवं डिप्लोमाधारी हैं उनको एक लाख रुपए प्रति वर्ष पारिश्रमिक दिया जाएगा। और इसी अनुरूप हम लोगों ने युवाओं को गारंटी देने के लिए जो लगातार आदरणीय rahul gandhi जी भारत जोड़ो न्याय यात्रा किए, उसमें युवाओं की समस्याएं जो सामने आई, जो उससे निकल करके आया, तो उन्होंने ये गारंटी देने का काम किया है। उसी चीज़ों से आपको अवगत करा दिया है। हम समझते हैं कि और अगर कोई सवाल होगा, मैं जानता हूं आपके पास बहुत सारे सवाल हैं, क्योंकि राज्य में इससे जिन मुद्दों पर मैं बात कर रहा हूं उन मुद्दों पर काम हुआ है और।